Hi everyone, welcome back to my channel. आज मैं एक्सप्लेन करूंगी absolute boyfriend का episode number three. So let's get into the story of the series. ग्यो दा के रूम में आ जाता है और कहता है कि वो दा के साथ रहना चाहता है। दा को लग रहा था कि ग्यो उसे किस करेगा, इसलिए दा ग्यो को वहां से जाने को कहती है और ग्यो वहां से चला जाता है। नेक्स्ट डे दा को ग्यो अपने रूम में मिलता है। ग्यो को देखकर दा डर जाती है और दा ग्यो से वहां से जाने को कहती है। दा अपने काम पर जा रही होती है, पर ग्यो दा को कुछ खाने को कहता है, पर दा कहती है कि वो लेट हो चुकी है और दा चली जाती है। दा का टीममेट दा को बताता है कि उसकी कार को ठीक कराने में कितनी कॉस्ट आएगी, क्योंकि दा ने ट्रैफिक वाले को टक्कर मार दी थी और उसकी गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया था। और दा और दा का टीममेट वहां से चले जाते हैं। ग्यो टेम्परेचर एनालाइज करता है और ग्यो को लगता है कि बारिश होने वाली है। डायरेक्टर का असिस्टेंट वोंग की मैनेजर को बताता है कि उन्हें थोड़ा इंतजार करना होगा, क्योंकि वोंग के अपोजिट एक और एक्टर को रखा गया था। वोंग के अपोजिट एक और एक्टर को हायर किया गया था जिसका नाम नी था, पर वो एक्टर काम करने से मना कर देता है क्योंकि उसे लग रहा था कि जो सीन उसे दिया गया है वो वोंग के कंपैरिजन में उतना ज़्यादा पावरफुल नहीं है। नी को उस सीन में वांग से मार खानी थी और नी वांग से मार नहीं खाना चाहता था। तभी वहां वांग और उसकी मैनेजर आ जाती है। वांग देखता है कि नी के पास वो स्क्रिप्ट थी जिसे वांग ने रिजेक्ट कर दिया था। वांग कहता है कि नी के पास जो स्क्रिप्ट है उसमें लोगों को वांग को उसमें ना देखकर बहुत दुख होगा। दा नी का मेकअप करने लगती है। नी अपनी टीम से कहता है कि वो वांग से बदला लेगा। ये सुनकर दा नी को ऐसा ना करने को कहती है, पर नी कहता है कि दा कौन है उसे ये बताने वाली। दा कहती है कि वो ये काम छोड़ रही है क्योंकि उसे नी का बिहेवियर पसंद नहीं आया था। नी दा को रोकता है और कहता है कि वोंग की टीम ने दा को निकाल दिया था क्योंकि दा काम की नहीं है। ये वोंग देख रहा होता है। नी दा को मारने वाला होता है, पर तभी वहाँ ग्यो आ जाता है और वो नी को रोक लेता है। ग्यो नी से अपनी girlfriend यानी दा से दूर रहने को कहता है और ग्यो नी को मारता है, जिससे नी दूर गिरता है। दा ग्यो को वहां से ले जाती है और पूछती है कि ग्यो वहां क्या कर रहा है और दा ग्यो को वहां से जाने को कहती है। वोंग कहता है कि वो नी से रोल्स एक्सचेंज कर रहा है और वोंग वहां से चला जाता है। वोंग की मैनेजर कहती है कि वोंग ये क्यों कर रहा है, जिसपे वोंग कहता है कि नी यही चाहता है और नी के पास जाने वाली हर स्क्रिप्ट पहले वोंग के पास आनी चाहिए और वोंग वो रोल भी करेगा जो उसने रिजेक्ट कर दिया था। वोंग ग्यो और दा के बारे में सोचता है। तभी बारिश होने लगती है और ग्यो दा के पास आ जाता है। ग्यो कहता है कि उसे लगा था कि बारिश होगी, इसलिए वो दा को साथ ले जाने आया है। दा ग्यो से माफी मांगती है क्योंकि दा ने ग्यो से बुरी तरह बात की थी और ग्यो दा को रास्ते का पानी दा पर गिरने से बचा लेता है। दा और ग्यो वापस आ जाते हैं। दा कहती है कि उसे लगा था कि ग्यो किसी काम का नहीं है, पर ग्यो काम का है। ग्यो दा को उठा लेता है। दा ग्यो से उसे उतारने को कहती है। ग्यो दा को उतार देता है और वो प्लेयर चला देता है जो दा के डैड का था। दा ग्यो से कहती है कि वो प्लेयर टूटा हुआ था, जिसपे ग्यो कहता है कि उसने उसे फिक्स कर दिया है और दा को अपने डैड की याद आने लगती है कि वो कैसे अपने फादर के साथ यही प्लेयर चलाया करती थी। ग्यो दा को दिखाता है कि उसने दा की सारी खराब चीजों को ठीक कर दिया था और दा इससे खुश हो जाती है। वोंग को याद आता है कि दा और ग्यो साथ और वोंग अपनी मैनेजर से ग्यो के बारे में पता लगाने को कहता है। नेक्स्ट सीन में टॉम के सीनियर को दिखाया जाता है जो टॉम और ग्यो को ढूंढने की कोशिश कर रहे थे, पर ग्यो का कंप्यूटर लॉक था। टॉम के सीनियर उस बुक का नाम डालते हैं जो टॉम के पास थी और कंप्यूटर अनलॉक हो जाता है। टॉम के सीनियर देखते हैं कि ग्यो का टेस्ट शुरू हो चुका था। तभी सीओ की मैनेजर का कॉल आता है कि जिस रोबोट के लिए उन्होंने ऑर्डर दिया था वो उन्हें कब मिलेगा, जिस पे टॉम के सीनियर कहते हैं कि उन्हें जल्द ही वो रोबोट मिल जाएगा। सीओ की मैनेजर ये सीओ को बताने जाती है। सीओ को देखने से लगता था कि उसकी मेंटल कंडीशन ठीक नहीं है। सीओ की हेल्पर ने सीओ की डॉल को साफ करने के लिए कहा था, इसलिए सीओ ने उस हेल्पर का बुरी तरह से मेकअप कर दिया था। और सीओ उस हेल्पर से कहती है कि सीओ से बिना पूछे वो सीओ की डॉल नहीं ले सकती। टॉम एक लेडी बनकर अपने एक दोस्त के पास जाता है जो टॉम के साथ काम करता था, पर टॉम के दोस्त ने वो कंपनी छोड़ दी थी। टॉम का दोस्त टॉम को कुछ चीजें और पैसे देता है और टॉम वहां से चला जाता है। दा ग्यो को देखती है, ग्यो दा को देखने आता है जहां ग्यो की बॉडी दिख रही थी। दा ग्यो से ऐसा ना करने के लिए कहती है, जिसपे ग्यो वो मैगजीन दिखाता है जिसमें दा को एक आदमी की बॉडी पसंद थी, इसलिए ग्यो को लगा था कि दा को लोगों की बॉडी पसंद है। दा कहती है कि उसको ये पसंद नहीं है, पर ग्यो कहता है कि ग्यो दा की पसंद की रिस्पेक्ट करता है। दा को पता चलता है कि शूट कैंसिल हो गया है और ग्यो खुश हो जाता है कि वो दा के साथ रहेगा। वोंग को पता चलता है कि यो का फेस पैरालाइज हो जाने की वजह से शूट कैंसिल हो गया है। वोंग अपने घर आ जाता है, पर वोंग को दा और ग्यो याद आते हैं। वोंग अपनी मैनेजर को बुलाता है, पर वोंग की मैनेजर कहती है कि वो कहीं बिजी है। दा ग्यो के साथ थी जब ग्यो दा का बॉडी टेम्परेचर पढ़ लेता है और दा से कहता है कि क्या दा ग्यो को पसंद करती है, जिसपे दा कहती है कि नहीं। तभी वहां दा की टीममेट आ जाती है। दा ग्यो से कहती है कि वो वॉशरूम से बाहर ना निकले, क्योंकि दा नहीं चाहती थी कि उसके टीममेट ग्यो को देखे, और दा अपनी टीममेट से मिलने जाती है। दा की टीममेट कुछ कपड़े लाई थी। दा वो कपड़े ले लेती है और अपनी टीममेट से जाने को कहती है और दा की टीममेट वहां से चली जाती है। दा ग्यो को वो कपड़े देती है। तभी दा की टीममेट के पेट में दर्द होता है और वो वापस आ जाती है। वो दा से कहती है कि उसे वॉशरूम जाना है, पर दा उसे रोकती है क्योंकि वहाँ ग्यो था। दा कहती है कि वॉशरूम की हालत ठीक नहीं है और दा की टीममेट कहीं और चली जाए। दा की टीममेट जा रही होती है जब वॉशरूम से कुछ आवाज आती है और दा की टीममेट वॉशरूम के अंदर चली जाती है। दा को लगता है कि उसकी टीममेट ग्यो को देख लेगी, पर ग्यो वहां नहीं था। दा की टीममेट देखती है कि वहां सामान गिरा था और वो वहां से चली जाती है। दा की टीममेट के जाने के बाद दा परेशान हो जाती है क्योंकि ग्यो वहां नहीं था। तभी दा को ग्यो की आवाज आती है। ग्यो ऊपर वाली दीवार पर लटका था ताकि दा की टीममेट ग्यो को ना देख सके। दा ग्यो को खाना ऑफर करती है, पर दा को याद आता है कि ग्यो रोबोट है। ग्यो कहता है कि वो दा को देखकर ही खुश है दा को याद आता है जब वो वोंग के साथ डिनर कर रही थी और वोंग ने डिनर नहीं किया था और वो वहाँ से जाने लगा था। दा ने उसे रोकने की कोशिश की थी पर वोंग वहाँ से चला गया था, जिससे दा को बुरा लगा था। नेक्स्ट सीन में वोंग को दा की याद आती है और वोंग दा के घर के बाहर चला जाता है, जहाँ उसे ग्यो मिलता है। वोंग नाराज होकर ग्यो से पूछता है कि वो वहाँ क्या कर रहा है, जिसपे ग्यो को लगता है कि वोंग एक खतरा है और वो वोंग से पूछता है कि वो कौन है। वोंग ग्यो को मारने जाता है पर ग्यो वोंग का हाथ पकड़ लेता है और इससे वोंग को पेन हो रहा था। तभी वहाँ दा आ जाती है और ग्यो उसे girlfriend कहकर बुलाता है। वोंग को ये अजीब लगता है कि ग्यो दा को girlfriend क्यों कह रहा है। वोंग ग्यो को स्टॉकर कहता है, जिसपे दा कहती है कि ग्यो स्टॉकर नहीं है, वो उसका बॉयफ्रेंड है और ये एपिसोड यही खत्म हो जाता है। दा जब वोंग के साथ डिनर पर गई थी तब वोंग ने डिनर नहीं किया था और दा के रोकने के बाद भी वोंग वहां से चला गया था, पर ग्यो के डिनर ना करने के बाद भी वो दा के साथ था। इससे दा को वोंग और ग्यो में डिफरेंस पता चल गया था। तो ये था मेरा एक्सप्लेनेशन absolute boyfriend के एपिसोड नंबर थ्री को लेकर। आपको एक्सप्लेनेशन कैसा लगा प्लीज़ मुझे comment सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो मैं मिलती हूँ आपसे अगले video में, तब तक के लिए सेफ रहिए, एंजॉय करिए एंड Borahae।